हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि मैं बेबी मसाज पे वीडियो बनाऊं 5 या 10 मिनट की, तो फिर मैंने कहा चलो फिर मैं बना ही देती हूँ, क्योंकि आप लोगों ने फ़र्स्ट टाइम भी मुझे रिक्वेस्ट की है तो मैं रिक्वेस्ट को पूरा करूँगी। और वैसे भी आप लोग मेरी फैमिली हो तो फैमिली की रिक्वेस्ट पूरी करना हमारा कर्तव्य है। तो फिर चलो, मैंने सबसे पहले इसका कपड़ा उतार दिया है। तो कपड़ा उतारने के बाद मैं अभी ठंड आ गई तो ठंड में मैं इसको घी से malish करती हूँ। तो बस मैंने घी ले लिया है, उसको अच्छे से रब करा है थोड़ा सा गर्म करने के लिए। और उसके बाद बस हल्के हाथों से आपको मसाज करना है जिससे कि बेबी इंजॉय करे, ना कि उसको पेन हो और या फिर वो रोए क्राई करे। तो हमें बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करना है। और मैंने डायपर पहना रखा है, अगर आप मसाज कर रहे हो तो डायपर को हटा के फिर मसाज करना। मुझे वीडियो बनाना था इसलिए मैंने डायपर पहना रखा है, वैसे मैं डायपर नहीं पहनाती हूँ। डायपर उतार के फिर मैं malish करती हूँ। एंड एक और चीज़ कि मैं दिन में भी डायपर नहीं पहनाती हूँ। आपने मेरे पहले वाली वीडियो में देखा होगा कि मैंने आपको बताया था कि इसको डायपर रैश हो गया था, जिसकी वजह से मैं दिन में डायपर नहीं पहनाती हूँ, रात में ही डायपर पहनाती हूँ। तो बस मैंने बैक पे मसाज कर दिया उसको हल्के हाथों से, उसके बाद पैरों में मसाज करा है। आपको बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करना है जिससे कि बेबी इंजॉय भी करे और रोए भी नहीं। और अगर रो रही है तो फिर आप छोड़ दें, बच्चा अगर रोने लग गया है मसाज से तो आप छोड़ दें, थोड़ी देर रेस्ट करें, उस मतलब रेस्ट करवाए, थोड़ा सा उसके साथ खेले, उसके बाद फिर आप मसाज कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर बस आगे भी आप कर दीजिए पैरों पे। और पैरों को सीधा करने के लिए जिस तरह जो जो स्टेप मैं फॉलो कर रही हूँ वो भी आप कर सकते हो। और ये स्टेप मुझे मेरी मम्मी ने सिखाया था, तो बस मैं वही स्टेप फॉलो करती हूँ। और उसके बाद हम मतलब एड़ियों को भी थोड़ा सा रब करेंगे और पंजों को, उसके बाद उंगलियों में भी थोड़ा सा मसाज करेंगे, फिर साइड में भी, पैरों के साइड में भी मसाज करेंगे हल्के हाथों से। फिर दोनों हाथों से थोड़ा सा मतलब मुट्ठी बना के मसाज उसको देंगे, जिससे कि बेबी का जो पैर, जैसे अब मेरी बेबी फोर्थ मंथ में लग गई है तो वो अब जैसे पैर भाजती है, खेलती है पैर, तो उसको पैर होता है ना, बच्चे लेटे लेटे पैर हाथ सब पेन होने लग जाते हैं। हम भी एक करवट में नहीं लेट सकते, नहीं सो सकते, तो बच्चा भी नहीं सो सकता है, बट स्टिल वो सोते हैं, तो इसलिए हम मसाज दे सकते। तो ठंड आ गई तो आप 2 टाइम मसाज दे सकते हो, मॉर्निंग में और नाइट में। तो ये तो वैसे मेरे साथ कभी 6 बजे उठ जाती है, कभी 7 बजे, तो मैं उस टाइम फीड करवा के सुला देती हूँ। खाना वाना बनाने के बाद फिर मैं मसाज देती हूँ। तो कभी 11 बजे जाते, कभी 9 बजे ही दे देती हूँ, कभी 9:30 बजे। उसके बाद अभी दे रही हूँ मैं टमी टाइम। तो इससे क्या होगा, जो भी गैस होगा वो बच्चे का निकल जाएगा। और हाथों पे भी आप अच्छे से मसाज दे दीजिए, अंडर आर्म्स पे, चेस्ट पे, जिससे कि बच्चे को अच्छा सा फील हो। उसके बाद फिंगर्स में भी बीच जो गड्ढे होते हैं ना, फिंगर के बीच बीच में भी आपको अच्छे से मसाज देना है, जिससे उसको अच्छा लगे।
और अंडर आर्म्स में आपको अच्छे से क्लीन करना है, क्योंकि पसीने होते हैं या फिर ऐसे ही हम मसाज करते हैं ना तो धूल मिट्टी हो जाता है, उससे थोड़ा सा गंदा हो सकता है, तो इसलिए अब आपको अंडर आर्म्स को अच्छे से क्लीन करना है। उसके बाद 1 घंटे बाद आपको तुरंत मसाज के बाद नहीं नहलाना है, आफ्टर 1 our आपको बाथ दे देना है, क्योंकि अगर आप तुरंत नहलाओगे तो अगर आप ये हो सकता है ना बच्चा बीमार पड़ सकता है, क्योंकि जो हम तेल विंटर में यूज़ करते हैं वो होता है गर्म, और हम बाथ देंगे तो वो ठंडा गर्म हो जाएगा, तो इसकी वजह से आपको तुरंत नहीं नहलाना है। तो बस आप हल्के हाथों से मसाज कर दीजिए हाथ में, और फिर उसके बाद हम करेंगे फेस को मसाज। एंड हाँ गाइस, अगर आप जैसा अभी आपने मुझे कमेंट करा कि आप इस टाइप की वीडियो लाए, तो प्लीज़ मुझे आगे आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। एंड उसके बाद मैं अब आ गई हूँ फेस पे, तो फेस को अच्छे से आपको फोरहेड पे मतलब ऊपर के साइड मसाज करना है, उसके बाद चिक पे और यहाँ पे ठुड्डी के पास आपको गालों को थोड़ा सा ऊपर की तरफ फ्लिप करना है, जिससे कि बेबी के जो गाल हैं नीचे की साइड लटके नहीं। और वैसे भी बेबी का जो फेस होता है वो बोलते हैं ना, बड़े बोलते हैं कि बेबी जैसा फेस चाहिए, तो बेबी का फेस ऑलरेडी इतना क्यूट होता है, इतना सॉफ्ट होता है, तो हमें उसको बनाए रखने के लिए मसाज करना होता है। तो बस नोज़ को भी थोड़ा सा फ्लिप करेंगे क्योंकि नोज़ का शेप अच्छा सा आ जाए, मतलब चपटा ना हो। तो बस हम अच्छे से मसाज करेंगे इसको। फिर उसके बाद हम हेड की मसाज करेंगे गोल बनाने के लिए। जो स्टेप मुझे मेरी माँ ने सिखाया, मतलब मम्मी ने सिखाया, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे माफ़ करना एंड कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। एंड गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। एंड आप फैमिली मेम्बर के साथ भी शेयर कर सकते हो अगर उनको मसाज नहीं आती। उसके बाद यहाँ मसाज कर दिया, उसके बाद मैंने पहना दिया वही कपड़े, क्योंकि फिर मैं इसको 1 घंटे बाद ही बाथ दूँगी। तो बस कपड़े पहना दिया, उसके बाद एक्सरसाइज करवा रही हूँ जिससे इसको बहुत अच्छा फील होगा। एंड बस मसाज कर, ये एक्सरसाइज करवाने के बाद फीड दूंगी, फीड करवाऊंगी। उसके बाद बस 1 घंटे या कभी-कभी 2 घंटे भी ये सो जाती है आराम से। तो मैं अभी इवनिंग में वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो ये कम से कम मैंने इसको मसाज दिया था 12 बजे करीब और ये उठी है 2:30 बजे। तो बस आप आराम से मसाज दोगे ना अच्छे से बच्चे को, तो बच्चे को अच्छा भी होगा, फील भी होगा, बच्चा इंजॉय करे मसाज को। ये ना हो कि उसको पेन हो और मसाज को फील ना कर सके, इंजॉय ना कर सके। तो बस गाइस यही मुझे कहना था, और कोई सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाय गाइस, मैं मिलूँगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। एंड ढेर सारा प्यार दीजिएगा इस वीडियो को।